हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? मैं डॉक्टर सुशील आपका Physics May I Help You channel में तहे दिल से स्वागत करता हूं। मैं पिछले 22 सालों से टीचिंग कर रहा हूं और मुझे पूरा विश्वास है कि आपकी Physics से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स होंगी उनको दूर करने में मैं आपकी पूर्ण रूप से हेल्प कर पाऊंगा। आजकल हम कर रहे हैं क्लास टेंथ की Physics को और आज से हम शुरू कर रहे हैं इसका लास्ट चैप्टर जो कि है हमारा ऊर्जा के स्रोत यानी कि source of energy. इसमें पहला टॉपिक हम समझेंगे कि सबसे पहले कि आखिर ऊर्जा जिसे हम एनर्जी कहते हैं वह होती क्या है। हमने पिछले चैप्टर्स में और पिछली क्लासेस में क्लास नाइन्थ में पढ़ा था कि जो ऊर्जा है वह विभिन्न प्रकार के कार्यों को संपादित कर सकती है। हम कुछ भी कार्य कर सकते हैं यदि व्यक्ति के पास क्या हो, ऊर्जा हो। तो ऊर्जा के हमने वहां पर विभिन्न रूप देखे थे कि हमने देखा था वहां गतिज ऊर्जा होती थी, स्थितिज ऊर्जा होती थी, प्रकाश ऊर्जा होती थी, ध्वनि ऊर्जा होती थी और इसके अलावा भी हम कई प्रकार की ऊर्जाओं का वहां पर हमने अध्ययन किया था। तो अब ऊर्जा तो हमें समझ में आ जाती है, पर यहां पर प्रश्न आता है कि हम अपने उपयोग के लिए जिस ऊर्जा का इस्तेमाल करते हैं आखिर वो ऊर्जा कैसी होनी चाहिए। क्योंकि हमने वहां पर एक और बात चर्चा करी थी कि ऊर्जा के संरक्षण का नियम, ऊर्जा संरक्षण का नियम जिसे हम कहते थे कि इसके अनुसार ऊर्जा को न तो उत्पन्न किया जा सकता है न ही नष्ट किया जा सकता है। ऊर्जा केवल एक रूप से दूसरे रूप में क्या होती है, ट्रांसफॉर्म होती है, रूपांतरित होती है। तो अब आपके दिमाग में एक बात आ रही होगी कि यदि ऊर्जा रूपांतरित ही हो सकती है तो हम तो, हमें तो ऊर्जा ही चाहिए ना, हम किसी भी प्रकार की ऊर्जा का इस्तेमाल कर सकते हैं। और जब ऊर्जा संरक्षण का नियम कहता है कि ऊर्जा को न तो उत्पन्न किया जा सकता है न ही नष्ट किया जा सकता है, इसका अर्थ है कि यदि कोई एक ऊर्जा दूसरी ऊर्जा के रूप में परिवर्तित हो रही है तो हम फिर से उसको दूसरी ऊर्जा से पहली ऊर्जा प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन ये इतना आसान भी नहीं है। आप खुद ही एक, हम कह सकते हैं एक प्रश्न पर या एक उदाहरण पर विचार कीजिए कि हमने किसी जगह पर एक गर्म बर्तन लिया या एक पानी लिया हमने और उसके, उसका अंदर गर्म पानी भर दिया एक बर्तन में। अब उस पानी का जो तापमान था मान लेते हैं वो 70 डिग्री सेंटीग्रेड था और जो कमरे का जो तापमान था वो मान लेते हैं 27 डिग्री सेंटीग्रेड था या 25 डिग्री सेंटीग्रेड मान लेते हैं। तो जल का ताप मान लेते हैं 75 था, कमरे का ताप था 25, तो दोनों में टेम्परेचर डिफरेंस कितना आ गया, 50। इसका अर्थ है कि वो बर्तन का जो पानी होगा जल्दी से क्या होना होगा, ठंडा होना शुरू हो जाएगा। तो उसके अंदर की जो ऊष्मीय ऊर्जा है वो कहां चली गई, वह उस कमरे के वातावरण में फैल गई। तो अब क्या आप सोच सकते हैं कि हमारे पास कोई ऐसा यंत्र है जो कि कमरे की पूरी ऊष्मा को जो उस गर्म पानी से निकल करके कमरे पे फैल गई है उसको खींच करके दोबारा से हम पानी को गर्म कर दें? तो ये इतना आसान काम नहीं है। तो इसीलिए हम कहते हैं कि हम, हमारे पास ऊर्जा को एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित करने के लिए कुछ हम कह सकते हैं टेक्निक्स हैं, कुछ उपकरण हैं जिसके द्वारा हम ये कार्य कर पाते हैं। लेकिन ऐसा संभव नहीं है कि हम किसी भी प्रकार की ऊर्जा हमारे पास हो, वो किसी भी रूप में हो, कितनी भी सूक्ष्म मात्रा में हो, उसको हम अपने कार्य में संपादित कर ही पाए।
इसका दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। हमने कहा आप देख रहे होंगे कि आपके कमरों में बल्ब जलते हैं। अब जैसे ही बल्ब जब ऑन करते हैं तो तुरंत क्या होती है, प्रकाश ऊर्जा आपके कमरे में फैल जाती है। अब प्रकाश ऊर्जा जो फैल गई, लेकिन जैसे ही आपने बल्ब बंद किया तुरंत आपके कमरे में अंधेरा हो जाता है। तो क्या कभी आपने सोचा कि आखिर वो ऊष्मा कहाँ चली गई, वह प्रकाश कहाँ चले गया जो अभी एक क्षण पहले उत्पन्न हुआ था? तो वह प्रकाश कहाँ गया? क्योंकि प्रकाश क्या है, ऊर्जा। आपके कमरे में क्या है, विभिन्न प्रकार के हम कह सकते हैं गैसेस हो सकते हैं, छोटे-छोटे कण हो सकते हैं, चाहे वो अणु कहिए परमाणु कहिए। तो जैसे ही आप स्विच ऑन करते हैं प्रकाश ऊर्जा उत्पन्न होती है और वो प्रकाश का स्रोत लगातार प्रकाश उत्पन्न करता है, जिससे आपके कमरा जो होता है वह हम कह सकते हैं बिल्कुल चमकदार रहता है, आप उसकी सारी चीजों को देख पाते हैं, वो प्रदीप्तमान रहता है। लेकिन जैसे स्विच ऑफ करते हैं तुरंत वो प्रकाश गायब हो जाता है। वो इसलिए गायब हो जाता है क्योंकि आपके कमरे में जितने भी अणु हैं, जितने भी हम कहेंगे वातावरण के छोटे-छोटे कण हैं, वह उस ऊर्जा को, उस प्रकाश ऊर्जा को क्या कर लेते हैं, अवशोषित कर लेते हैं। तो एक ही क्षण में वो प्रकाश क्या हो जाता है, गायब हो जाता है। तो अब आप सोचें कि हमने प्रकाश का बल्ब बंद करने के बाद जो हमारे कमरे पे जो गैसेस हैं, जो छोटे-छोटे कण हैं, उन्होंने जो ऊर्जा अवशोषित की है प्रकाश ऊर्जा, क्या उसको खींच करके दोबारा से प्रकाश उत्पन्न किया जा सकता है? तो ये भी अपने आप में बड़ा हम कह सकते हैं कि एक जटिल प्रश्न है, क्योंकि हमारे पास फिलहाल ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं है कि हम उन वातावरण के जिन कणों ने जो ऊष्मा को अवशोषित किया है, हम उनकी ऊर्जा को खींच करके फिर से उसको प्रकाश में परिवर्तित कर पाएं। इसलिए हम कहते हैं कि हमारे पास जो ऊर्जा के विभिन्न स्रोत हैं, वह हमारे पास ऐसे स्रोत होने चाहिए कि जिनका हम ऊर्जा का कोई भी ऐसा रूप हो जिसको कि हम इच्छानुसार या किसी उपकरण की हेल्प से या किसी टेक्नोलॉजी की हेल्प से किसी दूसरे ऊर्जा के रूप में परिवर्तित कर पाए। तो यह हमारा पूरा चैप्टर इसी के ऊपर फोकस रहेगा। तो मुझे लगता है ऊर्जा तो आपको समझ में आ गई होगी, जिसकी हमने पहले डेफिनेशन दी थी कि ऊर्जा किसी कार्य करने की एक प्रकार से क्षमता होती है। सेकंड, हमने ऊर्जा के संरक्षण का नियम बताया कि ऊर्जा को न तो उत्पन्न किया जा सकता है, न नष्ट किया जा सकता है। साथ ही हमने यह बताया कि ऊर्जा के सभी रूपों को हम कार्य के रूप में परिवर्तित नहीं कर सकते, यह भी बात है। जैसे आपने सुना होगा कि सूर्य के अंदर जो है वो नाभिकीय संलयन की अभिक्रिया चलती है, जो करोड़ों वर्षों से क्या कर रहा है, ऊष्मा दे रहा है। लेकिन अभी नाभिकीय संलयन की अभिक्रिया हम मानव अपने दैनिक जीवन में उपयोग के लिए नहीं कर पाया है, क्योंकि उसके लिए हमारे पास क्या है, वो उपकरण नहीं है, वो टेक्नोलॉजी नहीं है जो हाइड्रोजन के नाभिकीय संलयन की अभिक्रिया करवा करके क्या करते, ऊर्जा को उत्पन्न करते। अभी हमारे पास वो टेक्नोलॉजी नहीं है। मुझे लगता है इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। तो ऊर्जा आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम यहाँ जब ऊर्जा के स्रोतों की बात करेंगे इस चैप्टर में, तो यह मुख्य रूप से ऊर्जा के जो स्रोत होंगे, जो प्राकृतिक स्रोत हम कहेंगे, वो मुख्य रूप से दो प्रकार के होंगे। तो लिखते हैं ऊर्जा के प्राकृतिक स्रोत। यदि ऊर्जा के प्राकृतिक स्रोतों के बारे में बात करें तो हमने कहा ये दो प्रकार के होते हैं। एक प्रकार के स्रोत को हम कहते हैं अनवीकरण ऊर्जा स्रोत, और दूसरा जो हमारे पास होता है वो होता है नवीकरण, नवीकरण ऊर्जा स्रोत। यदि इंग्लिश में बात करी जाए तो इसे कहते हैं नॉन रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स, और इसे हम कहते हैं रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स। अब हम समझते हैं पहले इनका अर्थ क्या हुआ। हमें जो भी प्राकृतिक, प्रकृति से जो भी ऊर्जा प्रदान होती है वह ऊर्जा को हमने दो भागों में बांट दिया है। पहला है अनवीकरण ऊर्जा स्रोत। अनवीकरण ऊर्जा स्रोत का अर्थ है कि प्रकृति से प्राप्त वे सभी ऊर्जा के स्रोत जिनको कि हम यदि खर्च करें तो वो खर्च होते चले जाते हैं और ऐसा लगता है कि कुछ दिन बाद वो समाप्त ही हो जाएंगे, क्योंकि उनको बनाने के लिए प्रकृति ने बहुत लंबा समय लिया है। तो उतने लंबे समय लेने के बाद उसने प्रकृति ने हमें जो वो ऊर्जा के भंडार हमको दिए हैं, उन ऊर्जा के भंडारों को यदि हम तेजी से उसका दोहन करें, उसका दहन करें, उसका उपयोग करें, तो जल्द ही वो क्या हो जाएंगे, समाप्त हो जाएंगे। क्योंकि उस प्रकार के ऊर्जा स्रोतों को बनाने के लिए प्रकृति को बहुत लंबा समय लगता है, तो उतना लंबा समय नहीं मिल पाएगा हमारे को, और उससे पहले यदि वो स्रोत खत्म हो जाए तो इस प्रकार के स्रोतों को हम कहते हैं अनवीकरण ऊर्जा स्रोत। कौन-कौन से इसमें आते हैं, जैसे हम कहते हैं जीवाश्म, जीवाश्म ईंधन। जीवाश्म ईंधन यानी कि, अ, जिसे हम कहते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, जैसे हम कहते हैं कोयला, या हम कहते हैं कैरोसीन, कैरोसीन। इसके आप पेट्रोल की बात कर सकते हैं, डीजल की बात कर सकते हैं, इसके अलावा आप, अ, एलपीजी जो आपकी गैस होती है उसकी बात कर सकते हैं। तो ये सारे के सारे हमारे किस रूप में आते हैं, ये आते हैं जीवाश्म ईंधन के रूप में, और इनको हम कहते हैं अनवीकरण ऊर्जा स्रोत। आप जान रहे होंगे कि यह जितने भी हमारे हैं, चाहे वो कोयला हो, चाहे केरोसिन हो, चाहे पेट्रोल हो, चाहे डीजल हो, चाहे एलपीजी हो, इन सब के जो भंडार हैं जो पृथ्वी के भीतर स्थित हैं, इनका एक निश्चित परिमाण है, कुछ इनकी एक निश्चित मात्रा है। और जिस तेजी से हम इनका दोहन कर रहे हैं, जिस तेजी से हम इनका इस्तेमाल कर रहे हैं, ऐसा लगता है कि अगले 25-30 सालों में, ज्यादा से ज्यादा 50 सालों में, ये सारे के सारे जो हमारे अनवीकरण ऊर्जा के जो स्रोत हैं, ईंधन हैं, जो जीवाश्म ईंधन जिसे हम कह रहे हैं, वो क्या हो जाएंगे, समाप्त हो जाएंगे।
तो अब बात आती है कि क्या हम इनका इस्तेमाल करना ही बंद कर दें? यदि हमारे दिमाग में ऐसा आता है कि यदि हम इनका इस्तेमाल ही ना करें तो आप सोचिए कि हमारा जो जीवन हो जाएगा कितना कठिन हो जाएगा। इसको थोड़ा सा यदि हम यहां पर एग्जाम्पल की हेल्प से समझें कि ऊर्जा का हमारे जीवन में कितना उपयोग है, इसे समझते हैं। अब हम अपने व्यक्तिगत जीवन से स्टार्ट करते हैं। आप देखते होंगे कि हम ऊर्जा के रूप में अपने घरों में बिजली का इस्तेमाल करते हैं। तो जो विद्युत का उत्पादन होता है, वर्तमान में भी हमारे देश में जो विद्युत का अधिकतम हिस्सा जो होता है वो कोयले के द्वारा, कोयले का दहन करके, इसको जला करके तब उत्पन्न किया जाता है। तो यदि बड़ा हिस्सा हम कहते हैं कोयले का इस्तेमाल ना करें, जीवाश्म ईंधन के रूप में कोयले का इस्तेमाल यदि ना करें, तो यानी कि हमारे घरों में जो बिजली है वो बिजली संकट आ जाएगा, हमारे को बिजली नहीं मिलेगी। इसी के थोड़ा सा और आगे की ओर चलें, हम कहें कि हमारे घरों में जो एलपीजी हम यूज करते हैं, लिक्विड पेट्रोलियम गैस, जिसको इस्तेमाल किया जाता है खाना बनाने के लिए, कुकिंग के लिए, वर्तमान में सब करते हैं। इसके अलावा आप कहो कि नहीं हम तो मिट्टी के तेल जिसे कहते हैं, जिसे हम केरोसिन कहते हैं, केरोसिन ऑयल, यदि वह भी क्या है, एक जीवाश्म ईंधन ही है, तो उसका इस्तेमाल भी यदि नहीं करें तो यानी कि हम तो फिर भोजन भी नहीं बना पाएंगे। तो इसका अर्थ है कि हम यदि इन ईंधनों का इस्तेमाल ना करें तो हमारे लिए वर्तमान में ही जो हमारा जीवन है वो काफी क्या हो जाएगा, कठिनाईपूर्ण हो जाएगा। और इसके अलावा आप देखते हैं पेट्रोल तथा डीजल का उपयोग, जितने भी आपके कारखाने होते हैं उन सब में ये पेट्रोल और डीजल का ही उपयोग किया जा सकता है। आपके दिमाग में आ रहे होगे नहीं सर वहां पर तो बिजली का भी उपयोग करते हैं। तो अभी हमने बात करी कि बिजली भी कहां से उत्पन्न हो रही है, मैक्सिमम बिजली हमारे देश में कोयले से उत्पन्न हो रही है, कोयले के दहन से उत्पन्न होती है। तो यदि इन सब चीजों को आप उपयोग में लाना छोड़ दें तो आप देखेंगे मनुष्य के लिए जीवन यापन काफी कठिन हो जाएगा। क्योंकि बड़े-बड़े कारखाने कह लीजिए, खेतों में काम करने की बात कह लीजिए, जो किसान करता है वह भी क्या करता है, विभिन्न रूप अलग-अलग रूप से इन्हीं ईंधनों का उपयोग करता है। और किसी देश के किसी एक कोने में यदि कोई एक पैदावार हो रही है तो उसे वहां से यहां तक आने के लिए जो ट्रांसपोर्ट में जिस ऊर्जा का इस्तेमाल किया जाता है वो भी हमारी पेट्रोल डीजल के रूप में यही ऊर्जाएं होती है। तो यदि ऊर्जा का उपयोग न करें तो फिर मनुष्य का जीवन दूभर हो जाएगा, या हम कह सकते हैं हमारी जो विकास की गति होगी वो बिल्कुल रुक जाएगी। तो करना भी आवश्यक है, लेकिन बस ये तरीका है कि हम इनका संतुलित रूप से उपयोग करें और इन जो हमारे पास ये संसाधन है इनका ऐसे तकनीक से उपयोग करें कि इनकी ऊर्जा का, इसका जो दोहन है वो अच्छी प्रकार से हो पाए। ऐसा ना हो कि ऊर्जा का कुछ हिस्सा हमारा वेस्टेज चले गया। जैसे एग्जांपल दें, हमारे पुराने समय पे आप देखते होंगे बिजली के बल्बों के रूप में हम वो फिलामेंट वाले बल्ब यूज करते थे जिनसे येलो लाइट निकलती थी, लेकिन वर्तमान में आप देखते होंगे कि कोई उस लाइट को यूज नहीं कर रहा है। वो जो 60 वाट का बल्ब होता था, यहाँ पर हम बात करें कि वर्तमान समय में तो हमारे 10-10 वाट के 8-8 वाट की जो एलईडीज होती हैं वही उसके बराबर रोशनी उत्पन्न कर देती हैं। तो इस प्रकार से यदि टेक्नोलॉजी का यूज करके हम इन ऊर्जा के साधनों का उपयोग करेंगे तो ये और अधिक लंबे समय तक हमारे को क्या करेंगे, सहयोग देंगे या और अधिक लंबे समय तक हम इनका उपयोग कर पाएंगे। तो मुझे लगता है ये बात आपको समझ में आ गई होगी कि अनवीकरण ऊर्जा स्रोत क्या हुए। अब दूसरी बात हम करते हैं नवीकरण ऊर्जा स्रोत। नवीकरण ऊर्जा स्रोत का अर्थ है कि ऐसे ऊर्जा स्रोत जिनका हम उपयोग करते हैं और प्रकृति फिर से क्या कर देती है, उनकी पूर्ति कर देती है, यानी कि प्रकृति फिर से उनको क्या कर दे, बना दे समय के अनुसार। ऐसे जो स्रोत होते हैं वो हमारे होते हैं नवीकरण ऊर्जा स्रोत। और इन स्रोतों की श्रेणी में आता है जो आपको ध्यान हो कि जब हम हिस्ट्री पढ़ते हैं तो हिस्ट्री में सबसे पहली बात यह आती है कि मनुष्य ने जब पहली बार आग का उपयोग किया और उसके कई हजारों वर्षों तक जब उसने आग का इस्तेमाल किया तो उसके लिए ईंधन के रूप में उसने जो मुख्यतः जो यूज किया वो करा था लकड़ी का इस्तेमाल। किसका इस्तेमाल किया था? लकड़ी का। तो यदि एक प्रकृति के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो जो लकड़ी का जिसका हम उपयोग करते थे कि किसी पेड़ की शाखाएं काट करके हम लकड़ी लाते थे और फिर उनको जला करके ईंधन के रूप में उपयोग करते थे, वह देखा जाए तो नवीकरण ऊर्जा स्रोत के रूप में आता है। इसलिए आता है क्योंकि आप देखते होंगे आप लकड़ी काट करके यदि मनुष्य ले आए तो प्रकृति थोड़े समय पश्चात क्या करती है कि नए नए पेड़ आदमी चाहे तो उगा सकता है और उसकी क्षतिपूर्ति कर सकता है। और पेड़ों को उगने में ऐसा नहीं है हजारों वर्षों का समय लगे, कुछ ही समय पर वो पेड़ क्या होते हैं दोबारा से तैयार हो जाते हैं। तो लकड़ी हम कह सकते हैं एक प्रकार से नवीकरण ऊर्जा का स्रोत है। हालांकि यहाँ कंट्रोवर्सी हो सकती है, आप कह सकते हैं कि सर लकड़ियां यदि जंगल काटते चले जाएंगे तो फिर कहां से होगा। तो वो तो बात सही है कि जब आप जंगलों के लिए यदि जगह ही नहीं बचाएंगे तो फिर लकड़ियां भी कहां से रह पाएंगी। लेकिन यदि मनुष्य बुद्धिता बुद्धिमत्तापूर्ण यदि इसका उपयोग करे कि आप एक तरफ से यदि ईंधन के रूप में लकड़ी का इस्तेमाल कर रहे हैं और दूसरी तरफ से यदि पौधे लगाते जाएं तो यह हमारा क्या होगा, नवीकरण ऊर्जा स्रोत यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स होगा। रिन्यूएबल एनर्जी एनर्जी सोर्स का अर्थ है कि ऐसे स्रोत जो कभी समाप्त ना हो, जिनको प्रकृति क्या दे, लगातार आपको बार बार देती रहे उपयोग के लिए, उन्हें हम नवीकरण ऊर्जा स्रोत कहते हैं। और अनवीकरण का अर्थ था कि जो क्या हो जाए, समाप्त हो जाए। तो इसमें हमने एक लकड़ी ले लिया। इसके अलावा देखिए वर्तमान में जिन चीजों का मेनली उपयोग किया जा रहा है नवीकरण ऊर्जा स्रोत के रूप में, वो हमारी कौन सी है, जैसे सौर ऊर्जा है, पवन ऊर्जा है, सौर ऊर्जा है, पवन ऊर्जा है, या हम कह सकते हैं कि नदियों के बहने के कारण जो उत्पन्न हो रही है, यानी कि जल की गतिज ऊर्जा के कारण जो ऊर्जा उत्पन्न हो रही है, या फिर हम कह देंगे कि जैसे हम हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट कहते हैं जहां पर जल को ऊंचाई से गिरा करके क्या की जाती है, विद्युत उत्पन्न की जाती है। तो ये जो हमारे सोर्स हैं ये हमारे नवीकरण ऊर्जा स्रोत हैं। तो मुझे लगता है ये दोनों बातें आपको समझ में आ गई होगी। तो अभी बाद में हम इनका इस चैप्टर में बड़े डिटेल से इसकी ऊपर चर्चा करेंगे। फिलहाल आपको मोटा मोटा ये ध्यान रखना है कि नवीकरण ऊर्जा स्रोत से क्या मतलब है और अनवीकरण ऊर्जा स्रोत का क्या अर्थ है। अब हम अगला टॉपिक लेते हैं और अगला टॉपिक हमारा आता है ऊर्जा का ऊर्जा का उत्तम स्रोत, ऊर्जा का उत्तम स्रोत, यानी कि बेस्ट source of energy, ऊर्जा का उत्तम स्रोत क्या हुआ, वो कौन सा स्रोत है जिससे हमें अच्छे से अच्छी ऊर्जा प्राप्त हो। देखिए, इस बात के लिए हमें कुछ बिंदुओं पर गौर करना पड़ेगा कि ऊर्जा का उत्तम स्रोत का अर्थ है कि जो भी स्रोत हो उसके अंदर कुछ विशिष्ट गुण होने चाहिए। हम ऊर्जा के रूप में कोयले का भी इस्तेमाल करते हैं, केरोसिन का, डीजल का, पेट्रोल का, एलपीजी का, लकड़ी का, सौर ऊर्जा का, पवन ऊर्जा का, और हम कह सकते हैं विभिन्न डिफरेंट टाइप की जो हमारी केमिकल एनर्जी होती है, रासायनिक ऊर्जा होती है, उसका भी इस्तेमाल करते हैं। तो ऊर्जा के हमारे पास डिफरेंट सोर्स हैं, लेकिन आप क्या कहेंगे, आप बेस्ट सोर्स कौन सा यूज करेंगे, इस पे हमें चर्चा करनी है। तो जैसे हम बेस्ट सोर्स की बात करें, पहली बात जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि ऊर्जा का जो भी स्रोत हो वो सबसे पहला होना चाहिए सस्ता, सस्ता होना चाहिए, पहली बात। दूसरी बात, उसके अंदर से जो ऊष्मा निकल रही है, जो ऊष्मीय ऊर्जा उसके अंदर से निकल रही है, उसका मान अधिकतम होना चाहिए, अधिकतम ऊर्जा प्रदान करने वाला, अधिकतम ऊर्जा प्रदान करने वाला होना चाहिए। ये नहीं कि एनर्जी का जो स्रोत है, ऊर्जा का जो भंडार है वो तो इतना बड़ा है यार, ऊर्जा उससे निकल रही है छोटी सी, तो उसका भी कोई फायदा नहीं होगा। तीसरा होना चाहिए भंडारण में उसका उचित रूप से भंडारण किया जा सके, उचित रूप से भंडारण, उसको हम क्या कर सकें, आसानी से कहीं पर संचित कर पाएं, यह भी गुण होना चाहिए। इसके अलावा हम कहें भंडारण के अतिरिक्त उसको एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजने में सुविधा होनी चाहिए, यानी कि हम कह सकते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजने में सुगम होना चाहिए, सुगम होना चाहिए। तो ये सब गुण होने चाहिए। और वर्तमान समय पर ईंधन के रूप में या हम कह सकते हैं ऊर्जा के रूप में एक ऐसे स्रोत की कल्पना की गई है जिसमें एक विशिष्ट गुण और हो, और वह विशिष्ट गुण क्या है, वर्तमान के समय के हिसाब से है कि यह पर्यावरण को कम से कम प्रदूषण करने वाला होना चाहिए। तो पांचवा हम गुण ले रहे हैं, कम से कम प्रदूषण उत्पन्न करे, प्रदूषण कम से कम करे। आप देखते होंगे पुराने समय में लकड़ी जलाते थे तो बहुत सारा धुआं निकलता था। अब यदि धुआं निकलेगा तो निश्चित रूप से वो पर्यावरण को कहां करेगा, प्रदूषित करेगा। तो हम चाहते हैं हमारे पास ऊर्जा का वह स्रोत को उत्तम माना जाएगा जिसके अंदर यह सारे के सारे क्या होंगे, गुण होंगे। वह स्रोत क्या होगा, उत्तम स्रोत होगा। तो मुझे लगता है इतनी बातें आपको समझ में आ गई होगी। आप एक बार इसे नोट कीजिए, फिर हम आगे से कंटिन्यू करेंगे। अभी हमने ऊर्जा और ऊर्जा के विभिन्न स्रोतों के बारे में चर्चा करी और साथ ही वहां पर हमने यह समझा कि एक उत्तम ऊर्जा जो होती है या ऊर्जा का यदि चुनाव किया जाए उत्तम ऊर्जा का, तो वो क्या होना चाहिए। अब यहाँ पर हम अगला टॉपिक शुरू कर रहे हैं जिसको हम कहते हैं ईंधन, और इसको इंग्लिश में कहा जाता है फ्यूल। अब बात, पहली बात यह है कि आखिर ईंधन का अर्थ क्या होता है। ईंधन का अर्थ एक ऐसा पदार्थ जिसको कि हम जला करके उससे ऊष्मा उत्पन्न कर सकें, अर्थात जो जलने पर ऊष्मीय ऊर्जा उत्पन्न कर पाए, ऐसे इस पदार्थ को हम नाम देते हैं ईंधन। और आप जानते हैं कि सामान्यतः हम क्या करते हैं, काफी सारे हमारे पास ऐसे पदार्थ हैं जिनको जलाएं तो वो ऊष्मा उत्पन्न करते हैं। आप यदि ईंधन के रूप में इस्तेमाल करने वाली वस्तुओं या पदार्थों के बारे में चर्चा करें तो आप जानते हैं लकड़ी है, उसके अलावा हम कह सकते हैं उपले यूज करते हैं लोग, इसके अलावा हम कह सकते हैं कि केरोसिन ऑयल है यानी कि मिट्टी का तेल है, इसके अलावा पेट्रोल है, डीजल है, इन सब चीज़ों का या एलपीजी गैस है, इन सब का इस्तेमाल हम किसके लिए करते हैं, ईंधन के रूप में करते हैं। तो पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि ईंधन क्या है। हमने बताया आपको कि ईंधन का अर्थ एक ऐसे पदार्थ से है जिसको जलाने पर वह ऊष्मा उत्पन्न कर पाए। और ईंधन के रूप में किसका इस्तेमाल करते हैं यह भी अभी हमने बताया। जैसे आप कह सकते हैं लकड़ी, या लकड़ी, पहले लकड़ी ले लेते हैं, आप जानते हैं उपले होते हैं, उसके बाद आपको ध्यान हो तो कोयले कह सकते हैं, कोयला, कोयले का बहुत यूज़ किया जाता है। इसके अलावा आप केरोसिन ऑयल, केरोसिन तेल या मिट्टी का तेल भी कहते हैं, एलपीजी, पेट्रोल, डीजल, इन सब चीज़ों का हम क्या करते हैं, इस्तेमाल करते हैं। किसके रूप में, ईंधन के रूप में। अब हमारे पास ये इतने सारे ईंधन हैं, अब कहें कि हमारे लिए उपयुक्त तो ईंधन कौन सा होगा। ये अलग-अलग ईंधन हैं, लेकिन आप देखते होंगे कि हम वर्तमान में घरों पे एलपीजी का उपयोग करते हैं।
आपको ध्यान हो तो पुराने समय पर जब जो लोग होते थे वो क्या उपयोग करते थे? या तो वो पहले लकड़ी का इस्तेमाल करते थे ईंधन के रूप में। पुराने लोग या गांव में अभी भी उपलों का इस्तेमाल किया जाता है। फिर हमने लकड़ी छोड़ करके उसके आगे कोयले का इस्तेमाल करने लग गए। कोयले के बाद केरोसिन ऑयल का इस्तेमाल करते थे लोग, और वर्तमान में हम किसका उपयोग कर रहे हैं? एलपीजी का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आखिर एक ये सीक्वेंस कैसे बना? आखिर क्यों हमने शुरू की चीजें छोड़ करके लास्ट में हम एलपीजी तक पहुंच गए? तो इसके लिए होता है कि ईंधन में कुछ विशिष्ट गुण होने चाहिए जिसके द्वारा उनका चयन किया जाता है। तो कौन-कौन सी वो बातें होनी चाहिए? इसमें मुख्य रूप से ईंधन के हम दो गुणों के ऊपर चर्चा करेंगे। पहला हमारा गुण जो होता है जिसको हम नाम देते हैं उष्मीय मान। उष्मीय मान पहला गुण। और दूसरा जो हमारा गुण होता है वह होता है ईंधन जिस ताप पर जलता है, यानी कि जिसे हम कहते हैं ज्वलन ताप। कोई भी ईंधन जो है उस ईंधन का चुनाव इन दो गुणों के आधार पर सामान्यतः किया जाता है। यह बात अलग है कि वो कहाँ अवेलेबल है। यदि आपके पास बहुत सारे ईंधन हों, ये सारे के सारे ईंधन आपके सामने रख दिए जाएं और अब कहें कि आपको बताइए किसका चुनाव करेंगे, तो ऐसी स्थिति में आप चुनाव के लिए इन दोनों गुणों को जरूर ध्यान में रखेंगे। तो क्या है ये दोनों गुण, अब इन्हें डिटेल में समझते हैं। पहला आता है उष्मीय मान। पहली चीज क्या है? उष्मीय मान। उष्मीय मान का अर्थ होता है कि किसी भी, क्योंकि ईंधन का क्या अर्थ हुआ कि ईंधन एक ऐसा पदार्थ है जिसको जलाएं तो ऊष्मा उत्पन्न हो। तो अब है उष्मीय मान। उष्मीय मान का अर्थ है कि किसी भी ईंधन के एकांक द्रव्यमान को जलाने पर उससे जो ऊष्मा उत्पन्न होती है उसी ऊष्मा को हम कहते हैं उसका उष्मीय मान। मुझे लग रहा है काफी आसान है, आपको समझ में आ गया होगा। हमने कहा कि किसी भी ईंधन को जलाने पर उससे जो ऊष्मा निकलती है, किसी भी ईंधन के एकांक द्रव्यमान को जलाने पर उससे जो ऊष्मा उत्पन्न होती है उस ऊष्मा के मान को ही उस ईंधन का उष्मीय मान कहते हैं। यहां एग्जाम्पल हम ले लेते हैं एक। हमने कहा एग्जाम्पल के लिए हमने ले लिया लकड़ी का कोयला। लकड़ी का कोयला, लकड़ी के कोयले का यदि मैं एक ग्राम को जलाऊं, एक ग्राम का दहन करूं, तो उससे हमारी लगभग तैंतीस हजार किलो, तैंतीस हजार जूल ऊर्जा निकलती है या ऊष्मा निकलती है। आप जानते हैं ये जूल भी क्या है, ऊर्जा का ही मात्रक है। तो यदि हम एक ग्राम ईंधन जला रहे हैं, ईंधन के रूप में किसका उपयोग किया है, लकड़ी के कोयले का, तो उससे कितनी ऊर्जा उत्पन्न हो रही है, तैंतीस हजार जूल। और इसको थोड़ा शॉर्ट में लिखें तो हम इसको लिख सकते हैं तैंतीस किलो जूल।
इसका अर्थ है कि एक ग्राम लकड़ी के कोयले को जलाने पर 33 किलो जूल ऊष्मा या ऊर्जा उत्पन्न होती है। अब हम ऊष्मीय मान का हम कह सकते हैं जो मात्रक है उसको हम कह सकते हैं कि यानी कि लकड़ी के कोयले का जो ऊष्मीय मान है वह है 33 किलो जूल पर ग्राम। ये क्या है? ऊष्मीय मान है किसका? लकड़ी के कोयले का। तो इस प्रकार से हम ये समझ सकते हैं कि किसी भी ईंधन के एक ग्राम को जलाने पर कितनी ऊष्मा उत्पन्न होगी। अब इतना हमें समझ में आ गया। तो अभी हमने आपको बात करी कि भाई आप पुराने समय पर उपलों का भी उपयोग करते थे, लकड़ी का भी करते थे, कोयला भी करते थे, केरोसिन भी करते हैं, एलपीजी भी करते हैं। आखिर क्या कारण है, इनमें से किसका आप चयन करेंगे? तो यहां इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए, ऊष्मीय मान के आधार पर देखा जाए तो हम इनका कैसे चयन करेंगे। देखिए, यदि जब आप उपलों की बात करते हैं, हम लिख लेते हैं ऊष्मीय मान। सबसे पहले उपलों की बात करें, उपले आप समझते हैं गाय या जानवरों के गोबर से जब हम मिला करके एक वो बना लेते हैं, एक केक टाइप का बना लेते हैं, तो उसको हम उपला कह देते हैं। तो उस उपले की जो ऊष्मीय मान होता है वो लगभग होता है 6 से 8 किलो जूल, यानी कि 6 से 8 किलो जूल ऊर्जा निकलती है उसमें यदि 1 ग्राम उपला हम क्या करें, जलाएं। अब आपने देखा होगा हम लकड़ी का इस्तेमाल करते थे, किसका? लकड़ी का। तो जो लकड़ी के ऊष्मीय मान होता है वो होता है 17 किलो जूल, लगभग इससे थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, मोटा मोटा मान कितना है, 17 किलो जूल। तो पहले समय पे आप देखते होंगे स्टार्टिंग में जब मनुष्य ने आग का हम कह सकते हैं कि खोज करी थी, तो उसने अपने कार्यों को करने के लिए, ऊष्मा को प्राप्त करने के लिए मुख्य रूप से लकड़ी का ही दहन करता था, लकड़ी ही जलाता था ईंधन के रूप में। तो उससे कितनी ऊष्मा निकलती थी, 17 किलो जूल। अब यदि हम बात करें कि जो हमारा कोयला होता है, जो जमीन के अंदर से खोद करके कोयला निकलता है, जिसे पत्थर का कोयला भी बहुत से लोग कह देते हैं, उस कोयले की जो वैल्यूज होती है वो लगभग होती है 25 से 30 किलो जूल, यानी कि उसका 1 ग्राम यदि जलाया जाए तो उसका मान उससे कितने निकलेगी, 25 से 30 किलो जूल निकलेगी। यह है प्रति ग्राम, ऊपर लिख लेते हैं प्रति ग्राम 25 से 30 किलो जूल निकलती है। और साथ ही हमने यहां पर बताया आपको लकड़ी के कोयले का, लकड़ी के कोयले का ऊष्मीय मान कहें तो ये हमारा होता है 33 किलो जूल के बराबर होता है।
और इसके बाद आप किसका इस्तेमाल करते हैं, आप जानते हैं, आप इसके बाद करते थे केरोसिन ऑयल का, केरोसिन जिसे मिट्टी का तेल भी कहते हैं। और इसका जो ऊष्मीय मान होता है वो होता है 48 किलो जूल। और वर्तमान समय पर हम जिस ईंधन का अपने घरों में उपयोग करते हैं वो हमारा होता है एलपीजी, जिसकी फुल फॉर्म होती है लिक्विड पेट्रोलियम गैस। और इसकी, इससे जो ऊष्मा उत्पन्न निकल रही है, इसका जो ऊष्मीय मान है वो है 50 किलो जूल। तो मुझे लग रहा है ये टेबल देख करके, ये क्रम देख करके आपको समझ में आ गया होगा कि क्या कारण था कि पहले क्या मनुष्य के पास जब कोई ऑप्शन नहीं था तो उसने लकड़ी का इस्तेमाल किया पहले नंबर पे। लेकिन लकड़ी से बाद में उसने यह अनुभव करा कि उसको जब कोयला मिला जमीन के अंदर से, जब उसको जलाया तो उसने देखा कि उससे जल्दी खाना बनता था, उससे जल्दी ज्यादा उष्मा उत्पन्न निकल होती थी, तो उसने लकड़ी से घूम करके कहाँ पहुंच गया, कोयले में। बाद में कोयले में भी उसने देखा कि जो लकड़ी का कोयला होता है वो ज्यादा अच्छा होता है, तो उसने लकड़ी के कोयले का इस्तेमाल करा। लकड़ी के कोयलों के बाद फिर से उसने देखा कि जो केरोसिन तेल बाजार में आया उससे खाना ज्यादा आसानी से बन जाता है, तो केरोसिन तेल से शिफ्ट हो गया कहाँ, सॉरी, लकड़ी के कोयले से शिफ्ट कहाँ हो गया, केरोसिन तेल का उपयोग करने लग गया। और वर्तमान समय पे आप देख रहे होंगे कि जो एलपीजी है उसका जो हम कह रहे हैं उष्मीय मान है वो केरोसिन तेल से भी ज्यादा है, इसलिए केरोसिन तेल को भी छोड़ करके हम कहाँ चले गए, एलपीजी पे चले गए। तो हम इसलिए नहीं गए कि ये समय के हिसाब से हम कहीं मांग गए, इसलिए गए क्योंकि लॉजिकली पीछे की चीजों को छोड़ करके जब जैसे जैसे आगे बढ़े तो क्या हुआ, जो नए नए जो हमारे पास ईंधन आते रहे उनका जो उष्मीय मान था वो पिछले ईंधनों की तुलना में काफी ज्यादा था, इसलिए हमने क्या करे, नए नए ईंधनों का उपयोग करा। तो मुझे लग रहा है ये बातें समझ में आ गई होगी आपको। अब हमने इस बारे में तो चर्चा कर ली कि उष्मीय मान उसका ज्यादा होना चाहिए। अब हमने दूसरी बात करनी है ज्वलन ताप। ज्वलन ताप क्या हुआ? ज्वलन ताप का अर्थ होता है कि कोई भी ईंधन जिस ताप पर जलना शुरू होता है, जलेगा तभी तो उष्मा देगा, तो जिस ताप पर जलना शुरू होता है या जिस ताप पर जलता है उसी को उसका, उस ईंधन का ज्वलन ताप कहते हैं। अब अलग-अलग चीजों के हम एग्जाम्पल ले लेते हैं। आप एक तरफ ले लीजिए लकड़ी और एक तरफ ले लीजिए हम कहें मिट्टी का तेल या केरोसिन ऑयल। आप देखते हो कि लकड़ी को जलाना इतना आसान नहीं है। आपने घरों पे जब लकड़ी जलाई होगी आपने देखा होगा उसके लकड़ी को यदि हम लगाते हैं तो लकड़ी को सीधे उसके ऊपर नीचे की ओर से यदि तिल्ली सीधे लकड़ी में लगा दें, माचिस की तिल्ली जलाएं और सीधे लकड़ी की एक डंडी लेकर के उसके नीचे तिल्ली लगा दें तो लकड़ी जलती नहीं है।
तो लकड़ी को जलाने के लिए क्या करते हैं, कुछ कागज, कुछ घास फूस, कुछ हल्की चीजें पहले रखी जाती हैं, फिर उन घास फूस कागज को जलाया जाता है जिससे लकड़ी का ताप बढ़ता है, और ताप बढ़ने के बाद एक नियत ताप के बाद वो लकड़ी क्या होती है, जलनी शुरू हो जाती है। वही उस लकड़ी का क्या कहलाता है, ज्वलन ताप। तो लकड़ी को आप देख रहे हो कि काफी समय लगता है। दूसरी तरफ आप मिट्टी तेल का देखते होंगे या केरोसिन ऑयल देखते होंगे, आप कई बार घरों में इस्तेमाल करते हैं, जब लकड़ी नहीं जलती तो थोड़ा सा उसके ऊपर केरोसिन ऑयल छिड़क देते हैं, और जैसे ही केरोसिन ऑयल छिड़कते हैं तुरंत आप माचिस की तिल्ली जैसी लगाते हैं तुरंत केरोसिन ऑयल क्या कर लेता है, आग पकड़ लेता है। इसका अर्थ है केरोसिन जो हमारा तेल है, मिट्टी का जो तेल है, उसका ज्वलन ताप काफी कम है, मतलब वो जल्दी ही क्या होता था, जल जाता है, उसको ज्यादा गर्म नहीं करना पड़ता। और लकड़ी इस तुलना में क्या है, उसको जलाने के लिए उसको एक नियत ताप पर लाने की आवश्यकता होती है। तो इसी हिसाब से देखा जाए तो इन सब चीजों का ज्वलन ताप भी जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे उनका क्या होगा, उतना ज्यादा कम होता चल जाता है। हम सबसे एडवांस सोर्स की बात करें, एलपीजी की बात करें तो एलपीजी आपने देखा होगा कि गैस की एकदम नॉब खोलिए, माचिस की तिल्ली जैसी उसके समीप लाते हैं तुरंत वो जलना शुरू हो जाता है। तो उसको ज्यादा ज्वलन तो आपकी आवश्यकता नहीं पड़ती है। लेकिन एलपीजी जितना सुविधाजनक है, क्योंकि इसका ज्वलन ताप बहुत कम है, तो जितना अधिक ये सुविधाजनक है जलने के लिए, उतना ही ज्यादा ये क्या है, नुकसानदायक भी है, खतरनाक भी है मानव जीवन के लिए। आप सुनते होंगे कई स्थानों पर क्या हो जाता है कि गैस लीक हो जाती है, जिससे बड़े-बड़े आग की भीषण घटनाएं हो जाती हैं और मानव क्षति हो जाती है, जान जान माल का नुकसान हो जाता है। तो वो इसीलिए होता है क्योंकि एलपीजी की जो ज्वलन ताप है वो क्या है, बहुत कम है, ये बहुत जल्दी आग पकड़ लेता है। तो एक तरफ जहां इसका एक ये उपयोग है, वहीं पर दूसरी तरफ इसका यही जो गुण है वो हमारे लिए क्या है, एक नुकसानदायक भी है। आप इसको ऐसे समझ सकते हैं। तो मुझे लगता है इतनी बातें समझ में आ गई होगी। यहीं पर यदि हम बात करें किसकी, एक उत्तम ईंधन की, उत्तम ईंधन, तो उत्तम ईंधन की बात करें तो इन दोनों गुणों के आधार पर यदि बात करें तो उत्तम ईंधन वह है जिसका ऊष्मीय मान ज्यादा से ज्यादा हो और जिसका ज्वलन ताप कम से कम हो, अर्थात उसको जलाने के लिए ज्यादा ताप बढ़ाने की आवश्यकता ना हो, वो कम ताप पर ही जल जाए और ऊष्मा उत्पन्न करने लगे। और दूसरा, उसका ऊष्मीय मान ज्यादा हो जिससे उसकी कम मात्रा जलाए तो वो ज्यादा ऊष्मा उत्पन्न करे। तो यदि यह दोनों के दोनों किसी ईंधन पे होंगे तो उस ईंधन को हम उत्तम ईंधन नाम देंगे। तो उत्तम ईंधन समझ में आ गया होगा आपको। अब यहां पर एक और बात आती है कि आदर्श ईंधन कौन सा हुआ। आदर्श ईंधन देखा जाए तो ये दोनों चीजें एक ही हैं, उत्तम ईंधन और आदर्श ईंधन। तो आदर्श ईंधन में हम एक दो नई बातों का उपयोग कर लेते हैं, क्योंकि उत्तम ईंधन के दोनों गुण तो इसमें आएंगे ही कि पहला तो उसका जल ऊष्मीय मान ज्यादा होना चाहिए और उसका जलन ताप क्या होनी चाहिए, कम होनी चाहिए, ये दोनों गुण तो आएंगे ही। दूसरा, आदर्श ईंधन में और एक खास बात क्या होनी चाहिए कि आप देखते होंगे जब गैसें जलती हैं, कुछ ईंधन जलता है तो उससे कुछ विषैली गैसें भी निकलती हैं, जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड हो गई या सल्फर के ऑक्साइड हो गए, यदि निकलते हैं तो कुछ जहरीली गैसें होती हैं। आपने कई बार सुना होगा कि सर्दियों के समय पे बहुत से लोग क्या करते हैं, कमरा बंद करके और अंगीठी रख करके और उसमें कोयले जला करके कमरे को क्या कर देते हैं, गर्म करने का प्रयास करते हैं। और गलती से बहुत से बहुत बार क्या होता है, लोग सो भी जाते हैं उस अंगीठी को जलता हुआ छोड़ के। और कई बार ऐसा देखा गया है कि सुबह जब वो उठते हैं तो उनमें से काफ़ी लोगों को क्या हो जाती है, काफ़ी हम कह सकते हैं परेशानी होती है या बहुत से लोगों की डेथ भी हो जाती है। वो इसीलिए होती है क्योंकि जब अंगीठी को आप जलाते हैं तो उसके जो कोयले होते हैं, जब कमरा आपने बंद कर दिया सर्दी के कारण कि कहीं से ठंडी हवा ना आए, तो क्या होता है कि जब अंगीठी जलती है तो उसके कोयलों के जलने से कार्बन मोनोऑक्साइड गैस निकलती है और वह अपने आप में क्या है, जहरीली गैस है। तो यदि आपकी खिड़की दरवाजे खुले हैं तो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, यदि खिड़की दरवाजे बंद हैं तो कार्बन मोनोऑक्साइड उसी कमरे तक सीमित रह जाती है और जैसे जैसे मनुष्य श्वसन लेता रहता है, सांस लेता रहता है, वो जहरीली गैस उसके शरीर के अंदर जाती रहती है, जिसके कारण उसको सांस लेने में परेशानी होती है, सफोकेशन होती है और उसकी डेथ भी हो जाती है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है क्योंकि साइंस आप पढ़ रहे हैं तो आपको इसके पीछे की गहराइयों को भी जानना चाहिए और इन चीजों का केवल ऐसा ना हो कि ये हमारा ज्ञान केवल किताबों तक ही सीमित हो जाए। आप कभी भी सर्दियों में कोयले की यदि अंगीठी का इस्तेमाल करते हैं तो हमेशा जब तक आप जगे हुए हैं तब तक उसका इस्तेमाल कीजिए, उसके बाद उसको कमरे से उठा करके बाहर रख दीजिए। और कभी भी ऐसी अंगीठी को जलाते समय कमरे की खिड़की दरवाजे एकदम बंद ना रखें, खोल के रखें, जिससे कि जो जहरीली गैस हो वो क्या होती रहे, बाहर निकलती रहे। तो इन बातों का ध्यान रखिएगा। तो हमने कहा आदर्श ईंधन में क्या क्या होने चाहिए। एक तो ये जहरीली गैस उत्पन्न करने वाला नहीं होना चाहिए, दूसरा इसका जो उष्मीय मान है वो ज़्यादा होना चाहिए, उसका ज्वलन ताप क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। इसके साथ ही हम कह सकते हैं यदि वो सस्ता हो तो बहुत अच्छी बात है। दूसरा, वो पर्यावरण के लिए भी नुकसानदायक नहीं होना चाहिए कि ऐसा ना हो कि उसके जलने के पश्चात कुछ ऐसे अवशेष रह जाएं जो कि पर्यावरण के लिए नुकसानदायक हों। क्योंकि ऊर्जा के स्रोत के बात, बारे में बात करें तो हमारे पास नाभिकीय ईंधन भी कुछ होता है, नाभिकीय ईंधन भी होता है, यानी कि जो हमारे नाभिकीय विखंडन या नाभिकीय संलयन, इन अभिक्रियाओं में कुछ प्रयोग किया जाता है, लेकिन उनके जो अवशेष निकलते हैं वो अवशेष क्या होते हैं, प्रकृति के लिए आ, क्या होते हैं, नुकसानदायक होते हैं। इसलिए हम ऐसे ईंधनों का कम से कम उपयोग करना चाहते हैं। तो आदर्श ईंधन में कौन कौन से गुण? पहला, ज्वलन ताप कम से कम, उष्मीमान अधिक से अधिक, जहरीली गैस कम निकालें, अवशेष कम निकलने चाहिए और साथ ही क्या हो, पर्यावरण के लिए नुकसानदायक ना हो। सस्ता होना चाहिए, अगल बगल मौजूद होना चाहिए, आसानी से इसका भंडारण हो सकता है, जैसे जो कि हमने ऊर्जा के संबंध में आपको बताए थे कि उत्तम ऊर्जा के स्रोत क्या होते हैं, तो उसी वही सारे गुण इसमें भी होने चाहिए। तो प्यारे बच्चों, आज हमने समझा ऊर्जा क्या होता है, ऊर्जा के दो प्रकारों को समझा, साथ ही उत्तम ऊर्जा स्रोत क्या होता है, और अब हमने समझा कि ईंधन क्या होते हैं और आदर्श और उत्तम ईंधन से क्या तात्पर्य है।
मुझे लगता है काफ़ी आसान क्लास है, पूरा चैप्टर आपका थ्योरेटिकल है, पूरा ऊर्जा के बारे में, ऊर्जा के विभिन्न रूपों के बारे में, जिसको कि हम धीरे धीरे करके पूरा का पूरा क्लियर करेंगे। तो यदि आपको ये वीडियोस पसंद आ रहे हैं, आपको अच्छा लग रहा है ये Physics पढ़ना, तो प्लीज़ लाइक जरूर कीजिएगा। काफ़ी कम बार बोलते हैं हम कि इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए, क्योंकि हम समझते हैं कहाँ बार बार बोल करके अपने बच्चों को ऐसा उनका टाइम वेस्ट किया जाए। तो यदि आपको वीडियोस अच्छे लगते होंगे तो आज बोल रहे हैं कि इसको लाइक कीजिए और कोशिश कीजिए शेयर कीजिए, क्योंकि यूट्यूब पे हिंदी मीडियम का मटेरियल काफ़ी कम आपको मिलेगा। तो यदि कोई आपके डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो फिर मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय।